Flipkart company एक बड़ी ऑनलाइन कंपनी है, ऑनलाइन के माध्यम से अपने प्रोडक्ट्स बेचती है। आप में से कई लोग, मैं भी कई प्रोडक्ट्स Flipkart से मंगाए हैं और उसका इस्तेमाल किया है। Flipkart पर एक ही प्रोडक्ट के कई डीलर होते हैं जो सस्ते सस्ते रेट में प्रोडक्ट्स उपलब्ध कराते हैं और ऑनलाइन मार्केटिंग प्लेटफॉर्म में Flipkart बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है इन दिनों। जो Flipkart के पुराने ग्राहक हैं उसके लिए Flipkart ने एक पॉलिसी बनाई है जिसको वो पाँच हज़ार क्रेडिट देती है, जिसका भुगतान अगले महीने आपको करना होता है। ऐसे कई पुराने ग्राहकों को Flipkart ने पाँच पाँच हज़ार रुपये का क्रेडिट दिया कि आप ख़रीदारी कीजिए और अगले महीने उसका आप भुगतान कीजिएगा। ऐसे कस्टमर को प्रीमियम कस्टमर की कैटेगरी में Flipkart रखता है और वैसे कस्टमरों को पाँच हज़ार रुपये का क्रेडिट देता है और आप इस क्रेडिट का यूज़ करके कोई भी प्रोडक्ट मंगाइए और तीस दिनों बाद उसे पेमेंट कीजिए। लेकिन खबर ये Flipkart को लेकर या Flipkart के इस प्रमोशनल स्कीम को बताना इस Cyber Crime के एपिसोड का हिस्सा नहीं है। ये बस उस भूमिका भर है कि Flipkart ऐसा करती है। Flipkart के हज़ारों प्रीमियम कस्टमर, यानी उसको कहें कि पुराने कस्टमर, वो तमाम कस्टमरों के वॉलेट में, यानी जो Flipkart का ऐप है उसके वॉलेट में पाँच पाँच हज़ार रुपये Flipkart ने क्रेडिट जमा कराया, जिसका वो परचेजिंग करके अगले महीने लोग उसका भुगतान कर सकते थे। महीना बीता, समय बीता, लोग खरीदारी भी कर रहे थे, Flipkart के प्रोडक्ट भी डिलीवर हो रहे थे और जब लोगों के द्वारा पेमेंट नहीं किया जा रहा था तो Flipkart कंपनी की तरफ से, कस्टमर केयर के तरफ से इसकी वजह जानने के लिए उस प्रीमियम कस्टमर को फ़ोन किया गया कि भाई आपने जो पिछले महीने खरीदारी की है उसका भुगतान तो करेंगे ना आप, और नहीं कर रहे हैं तो क्यों नहीं कर रहे हैं, इसका क्रेडिट लिमिट केवल तीस दिन तक है। तो फिर कई कस्टमर ने ये बताया कि उन्होंने तो खरीदारी की ही नहीं है और Flipkart के डेटा में उनके उनके जो उनके जो क्रेडिट अमाउंट थे वो अमाउंट परचेजिंग में खर्च हुए थे, वो डेटा में Flipkart का दिख रहा था। फिर इसके बाद जो है Flipkart ने ऐसे कई केसेस चिन्हित किए बिहार के अंदर।
फिर Flipkart ने इसकी इंटरनल इन्वेस्टिगेशन की, जो उसके अंदर जो डेटाबेस क्रिएट होता है ऐप के थ्रू, किसने खरीदा, क्या मोबाइल नंबर था, तो पता चला कि अलग अलग जगहों पर कई कस्टमरों के वॉलेट के अमाउंट को यूज़ करके प्रोडक्ट मंगाया जा रहा था और ये हैकर्स कर रहे थे, यानी साइबर क्रिमिनल्स इस तरह की घटना को अंजाम दे रहे थे। फिर Flipkart ने इसकी हाईटेक तरीके से अपने इंटरनल ऑफिस में हाईटेक तरीके से इसकी इंक्वायरी कराई तो पता चला कि ये तमाम प्रोडक्ट बिहार के अलग अलग इलाकों में डिलीवर किए जा रहे हैं। फिर उसकी रिपोर्ट जो बिहार के जो रीजनल एरिया मैनेजर हैं उसको भेजा गया और इस पूरे मामले की जानकारी दी गई। फिर एरिया मैनेजर ने इसकी शिकायत Cyber सेल में की और रिपोर्ट दर्ज हुआ। मामला ये है कि जो भी मोबाइल एप्लीकेशन ऐप पर क्रेडिट कंपनी के द्वारा दिया जा रहा था उसे कुछ हैकर्स हैक कर उस वॉलेट के पैसे को यूज़ कर प्रोडक्ट्स मंगा रहे थे और अलग अलग जगहों पर मंगा रहे थे। बाद में पता चला कि वो वैसे लोगों का वॉलेट हैक हुआ जिनके पास टू फैक्टर सिक्योरिटी नहीं थी। यानी टू फैक्टर सिक्योरिटी मतलब कि आप एक तो लॉगिन पासवर्ड से आप जो पासवर्ड आप देते हैं वो होता है, और दूसरा टू फैक्टर में होता है कि एस एम एस के थ्रू आपका वॉलेट जब भी आप यूज़ करते हैं तो एस एम एस के थ्रू, ओ टी पी के थ्रू वो सिक्योर्ड होता है। तो वैसे कई कस्टमर थे जिनका अकाउंट टू फैक्टर सिक्योरिटी से लैस नहीं था। फिर ये भी पता चला कि कई बार कई कस्टमरों के साथ ऐसा हुआ कि Flipkart के बिहाफ पर फ़ोन करके जो ओ टी पी उनके मोबाइल पर जाता था वो ओ टी पी मंगवाकर उनके वॉलेट को हैक किया गया। कभी कोई ऐप डाउनलोड करके, टीम व्यूवर ऐप जो रिमोट एक्सेस होता है कि आपके मोबाइल का पूरा रिमोट अगले किसी पार्टी के पास, अगले किसी शख्स के पास पहुंच जाता है, रिमोट एक्सेस के थ्रू वॉलेट हैक हुआ। तो कई तरीके से कई Flipkart के वॉलेट को हैक कर अलग अलग जगहों पर ये प्रोडक्ट्स मंगाए गए। Flipkart ने समय रहते हुए इसको इस पर संज्ञान लिया और इसकी शिकायत पुलिस को की। लेकिन Flipkart ने जब इसका इन्वेस्टिगेशन किया तो उस वक्त कस्टमर की नेग्लिजेंसी भी एक बड़ी वजह बताई जा रही थी ये वॉलेट हैक होने के पीछे।
तो इस पूरे प्रकरण में सबक की बात यह है कि अगर आपके मोबाइल में किसी भी तरह के ऐप में वॉलेट, यानी अगर किसी भी तरह के ऐप में ऐप के वॉलेट में पैसा है तो आप उसकी सिक्योरिटी को लेकर टू फैक्टर सिक्योरिटी लगाएं। जैसे आजकल बहुत हाईटेक मोबाइल आ गया, फिंगरप्रिंट से भी आप उसको सिक्योर कर सकते हैं। जब भी ट्रांजैक्शन हो तो फिंगरप्रिंट के थ्रू ही हो हो फिर आप पिन दे सकते हैं, आप एस एम एस अलर्ट कर सकते हैं। कई तरह को तरीकों से आप अपने वॉलेट को सिक्योर रख सकते हैं। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो Flipkart के वॉलेट हैक वाली कहानी के तरह ही आपके किसी भी वॉलेट को हैक कर हैकर्स यानी साइबर क्रिमिनल्स आपके वॉलेट को यूज़ कर लेंगे और आपका पैसा उड़ा लेंगे। अभी तक की अभी आज इस वीडियो में इतना ही। कल किसी और साइबर कहानी, साइबर फ्रॉड की कहानी के साथ हम हाजिर होंगे। तब तक के लिए सुरक्षित रहिए, सतर्क रहिए और जागरूक रहिए और मुझे दीजिए इजाज़त।